इनकी निवक्ती होती है समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस में समझोता हुआ है समाजवादी पार्टी ने दो सीटे कॉंग्रेस को दिये है उपचुनाओ में समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस में गटबंदन हुआ है दो सीटे कॉंग्रेस को मिली है ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बढ़ा रहें। अलीगड की खेर, विधान सभा की सीट, अलाउदीन बातशीत करने के लिए हमारे साथ बुड़े गए हैं, अलाउदीन फॉर्मूला क्या होगा लगातार ये सवाल हो रहा था और अब फॉर्मूला क्लियर हो गया है, घटबंदन हो गया, और दो सीटे कॉंग्रेस के खाते मे कुल दस त्विधान सभा उपचुनाओं को ले करके जो बाते चल रही थी, उसमें समाजवादी पार्टी के खाते में आट सीटे आई हैं, दो सीटें कॉंग्रेस के पार्टी के पास गई हैं, कॉंग्रेस के पास जो सीटे गई हैं, वो शेहरी इलागों की सीटे हैं, यान करहल से जहां पहले से ही तुर्पताब यादो पत्याशी हैं सीसा महूँ से नसीम सोलंकी फूलपूर से मुर्सफा से देखी मुल्की पूर से अजीज परसाद हाला की चुनाओ कमाई लाना भी ले हुआ है कटेहरी से शुभावती वर्मा और मजवा से जोती दिन पहले से पत सामाजवादी पार्टि के खाते में लिए दायाशी से गई है कि अगर हम देखें तोARS विह आजीजाबाद की सीट और नो से पर समाचवादी पार्ट आपका अपना खास वर्चस्पमी रहा है वोड बैंक पिर आ है उसके बाद भी इसस यिटे को दी गई है अधियां बिल्कुल बात आप सही कह रहे हैं इस बात को मैं थोड़ा सागय और ले जाओंगा कि आपको याद होगा हधियाना की विधान सबाट चुनाओ में जो कि इंडिया गरबंधन का पार्टमावधी पार्टी था लगातार कह रहा था कि यादो बाहूल जो इलाता है ज उसे में ऐसा लगता है कि इस फार्मूले के समाजवाधी पार्टी चल रही है और आज ने दिखता भी ठीक आप कह रहे हैं कि वहाँ पर उनका होल्ड है लेकिंगे इसके बात भी कॉंग्रेस पार्टी को चुनाओ लणने का मौका शायदी दिया जा रहा है कि समाजवाधी पार्टी के राश्टी के दिखने हरियाना चुनाओ के मौके पर जिए किया था कि बीजेपी घुहराना उनका बड़ा मकसद है ना कि गड़बंदन की तह सीटों को लेकर सिक्षी सान लड़ाई जगड़ा है अब सबसे बड़ा यह खड़ा होता है कि आपने गड़बंदन कर लिया सीटों का बटवारा भी हो गया लेकिन क्या इन दस सीटों पर अखिलेश श्यादाव और राहूल गांधी दोनों की जोड़ी प्रचार करते हुए कैंडियर्ट्स के लिए चुनावी जनसमाएं करते भी दिखाई देगी? बलकि चुनाव लड़ने मदद मिलेगी क्योंकि तेखिए अभी जिस तरह से जो टिकट एक दिया गया है मीरापूर का वो एकदम से उम्मीद नहीं थी बात कह रही थी कि काजिर्गाना की बेटी को उतार दिया जाएगा या उनके बेटे को उतारा जाएगा पैमिली उनकी अभी ही है इस बात सच है लेकिन उते बेटे की वाइफ को यानी काजिर राना ने अपनी बहू को मैदान में उतारा ना अपनी बेटी पर ना बेटे पर दाव लगाया सुंबुल राना जोकी एक युवा प्रक्याशी है युवानेता है तो शाय राजनेतिक तरह से गर दे अगर नहीं होगी तो बिलकुल उनको मैडान में जाना चाहिए बिलकुल अलाओदीन बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और बातशीत करने के लिए अलाओदीन अमारे समवाता इस वक्त की बली ख़बर पर हमें अपडेट दे रहे थे और स्पीच बड़ी ख़बर बेराईज गोलिक आर्ट के आरोपियों के एंकाउंटर पर ए आई एम आई एम प्रमोको ऐसी ने से